नमस्कार दोस्तों, आज बताएँगे आपको कि बुढ़ापा आपका कैसा कटेगा, बुढ़ापे में कितना सुख रहेगा, कितनी बीमारी रहेगी या बुढ़ापे में आपको कोई समस्या तो नहीं होगी, उसकी जानकारी आपको देंगे। तो कर लें दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब, साथ में बेल आइकन जरूर दबा लें, जिससे कि इसी प्रकार की जानकारी बराबर मिलती रहे। दोस्तों, आप जानते हैं कि सभी की इच्छा होती है कि हमारा जीवन सुखमय कटे, बीमारी न हो, कोई समस्या न हो, कोई क्लेश न हो। इस प्रकार की इच्छा सभी के अंदर होती है, पर विशेषकर इच्छा होती है बुढ़ापे के समय। जब आपकी उम्र बढ़ने लगती है तो समस्या होने लगती है कि कोई ऐसा रोग न लग जाए, ऐसी कोई समस्या न हो जाए जिससे कि हमारे बुढ़ापे में परेशानी हो और हमें सुख शांति में रुकावट पैदा हो। तो उसकी जानकारी हम देंगे सिर्फ आपको दो रेखा से, आप पहचान जाएँगे कि हमारा जीवन बुढ़ापे में कैसा कटेगा। तो सबसे पहले चलते हैं आपको आयु रेखा के बारे में बताते हैं। ये आयु रेखा है और इस आयु रेखा पर अगर कोई भी रेखा थोड़ी थोड़ी देर बाद काट रही है या उसमें द्वीप जैसा निशान है, कैप्सूल टाइप का निशान है, या इसको बारीक बारीक रेखाएँ इससे निकल रही हैं, या इस पर कोई क्रॉस एक्स का निशान है, तो ऐसा होना आपके जीवन में या आपकी आयु रेखा में रुकावट है। इसका मतलब ये है कि बार-बार आपको समस्या पैदा होना, शारीरिक परेशानी होना, या आपके जीवन में कोई ऐसा रोग जो बार-बार आपको झटका देता है, या कुछ दिन आप सही रहे, कुछ दिन बाद फिर बीमार पड़ गए, इस प्रकार की समस्याएँ होती हैं। और आय में व्यवधान, आय में रुकावट, ऐसी समस्याएँ बारीक रेखाओं से होती हैं जो कि जीवन में आपके रुकावट पैदा करती हैं। तो इस प्रकार की अगर आपकी आयु रेखा है तो आप समझ सकते हैं कि हमारे जीवन में कोई समस्या है। अब चलते हैं दोस्तों आपको बताने के लिए हृदय रेखा पर। हृदय रेखा पर अब अगर आपकी रेखा, जिसको स्वास्थ्य रेखा भी बोलते हैं, स्वास्थ्य रेखा पर कभी भी अगर चावल जैसे निशान हैं, चावल की बनावट जैसी रेखा दो हुई फिर एक हो गई, या आपकी रेखा चैन टाइप बन रही है, कड़िया सी बनी आगे फिर मिल गई फिर कड़िया जैसी बन गई, तो अगर कड़िया चैन जैसी सिस्टम आपकी हृदय रेखा पर है, स्वास्थ्य रेखा पर है, तो इसका मतलब है दोस्तों कि आप ज़्यादातर बीमार रहते हैं और यह बीमारी के संकेत होते हैं। कोई ना कोई रोग छोटा मोटा सभी कुछ कुछ ना कुछ आपको लगा रहता है। तो ऐसी हृदय रेखा पर अगर आपके स्वास्थ्य रेखा पर है तो आप समझ सकते हैं कि जीवन में हमें छोटी मोटी परेशानियों से ग्रसित रहना पड़ सकता है। लेकिन दोस्तों ये ज़रूरी नहीं है कि बुढ़ापे में हो, ये किसी की नव युवक के भी हो सकती हैं जिनके हृदय रेखा पर अगर इस प्रकार की कड़िया टाइप होती हैं या रेखा कटी फटी होती है या रेखा एक भाग से दो भाग में होकर के फिर जुड़ जाती है या कैप्सूल टाइप की या चावल टाइप की जैसी इसमें रेखाएँ बन जाती हैं, तो आप समझ सकते हैं कि हमारे जीवन में कोई रोग है और कितने दिनों तक है उससे आप पहचान सकते हैं। छोटा साइज है तो कुछ दिन के लिए, अगर थोड़ा कैप्सूल जैसा साइज है तो बड़े ज़्यादा दिन हो सकती है, या चैन टाइप है तो आप समझ सकते हैं कि एक बीमारी ठीक हुई तब तक दूसरी कोई लग गई। ऐसी समस्या अगर होती है तो आपके जीवन में कोई ना कोई व्यवधान या कोई ना कोई बीमारी आपको बनी रहती है। तो इसके लिए आप अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान दें। अगर आयु रेखा पर कोई व्यवधान है तो अगर आपके हाथ में मंगल रेखा है फिर तो आप सभी समस्याओं से कट जाएंगे, सभी समस्याओं से निकल जाएंगे। अगर मंगल रेखा आपकी आयु रेखा के बगल में नहीं है तो आपको समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। इसलिए आप स्वास्थ्य पर ध्यान दें, स्वास्थ्य का ध्यान रखते हुए और आपका जीवन खुश खुशमल कट कट सकता है, और नहीं तो दोस्तों आपके सामने कोई कोई ना कोई परेशानी आप रहेगी। तो हमें आशा है दोस्तों आपको जानकारी पसंद आएगी, तो वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करते चलें।